हाय स्टूडेंट, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल ABPN EDUCATION में। और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास थ्री के मैथ्स, और इसमें जो है हम लोग आज प्रतिशत का जो है अगला नेक्स्ट अभ्यास है जो कि अभ्यास 16 है। यहाँ पे देखिए, जैसे कि पिछले वीडियो में जो है हम प्रतिशत क्या है और उसको जो है कैसे भिन्न को प्रतिशत में बदलते हैं और प्रतिशत को भिन्न में किस प्रकार से बदलते हैं, ये सभी जो है सीखे थे। लेकिन आज इसमें जो है हम कुछ इस प्रकार से भाषा वाला क्वेश्चन जो है करेंगे। और यह अभ्यास आपका जो है 16 है। कहता है किसी स्कूल में, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है कि किसी स्कूल में 60% लड़का है, 60% लड़का है। यदि उस स्कूल में कुल लड़के की संख्या 405 हो तो उस स्कूल में लड़कियां कितनी हैं? तो आप बताइए, जब इस स्कूल में 60% लड़का है, यानी कि लिखेंगे कि लड़का जो है 60% है, तो उस स्कूल में कुल लड़के की संख्या जो है कितना दिया हुआ है, 405 है ना। तो टोटल स्टूडेंट इसमें कितना होगा वो हमको मालूम नहीं है, या तो लड़की जो है वो भी मालूम नहीं है। तो हम कहेंगे टोटल स्टूडेंट के 60% जो है वो क्या है, लड़का है। तो हम कहेंगे कि माना कि, माना कि कुल विद्यार्थी की संख्या बराबर, कुल विद्यार्थी की संख्या बराबर एक्स, कुल विद्यार्थी की संख्या कितना हम मान लिए एक्स को। तब देखिए तो कहता है 60% लड़का है, मतलब कुल विद्यार्थी के 60% क्या है, लड़का, मतलब लड़का की संख्या, लड़का की संख्या कितना होगा, पूरा एक्स के 60%, 60% का मतलब 60 बटा सौ, तो एगो जीरो से जीरो कट गया, तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, तो थ्री एक्स बटा फाइव हो गया। थ्री एक्स बटा फाइव यह लड़का की संख्या निकल गया। तो लड़की की संख्या कितना होगा, तो यहाँ पे कहेंगे लड़की की संख्या बराबर, लड़की की संख्या, लड़की की संख्या कितना होगा? तो टोटल विद्यार्थी में से लड़कावा के घटा देंगे तो लड़कियां निकल जाएगी। यानी कि लिखेंगे x माइनस थ्री एक्स बटा पाँच, एक्स टोटल विद्यार्थी जिसमें से लड़का इतना, तो इसको माइनस कर दो, तो पाँच में एक्स से गुना करेंगे पाँच एक्स माइनस में थ्री एक्स बटा पाँच, तो इसको हम जब घटाएंगे तो टू एक्स बटा पाँच आ जाएगा। यानी लड़की की संख्या कितना आ गया? टू एक्स बटा पाँच। लेकिन आप देखो यहाँ पे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से क्या कहता है भाई कि यदि कुल लड़के की संख्या 405 है तो लड़का की संख्या यहाँ पे थ्री एक्स बटा पाँच है, लेकिन यहाँ प्रश्न में दिया हुआ है 405, मतलब थ्री एक्स बटे पाँच का वैल्यू 405 है। तो हम x का वैल्यू यदि निकालना चाहें थ्री एक्स के, तो ये पाँच जो है भागा में है तो इधर आएगा तो गुना में हो जाएगा, 405 गुना पाँच तो कितना होगा? पाँच पाँच पच्चीस और पाँच में जीरो से तो जीरो और दो हसीलवा तो दो, पंचों का बीस, बीस सौ पच्चीस हो जाएगा। लेकिन थ्री एक्स का वैल्यू बीस सौ पच्चीस आया तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? बीस सौ पच्चीस बटा में थ्री, और तीन से इसको काटेंगे, तीन छः अठारह, दो बच गया, तीन सत इक्कीस और तीन पचे पंद्रह, छः सौ पचहत्तर जो है क्या आ गया यहाँ पे, ये एक्स का वैल्यू आ गया, मतलब कुल विद्यार्थी आ गया। लेकिन हमें लड़की की संख्या निकालना है तो लिखेंगे लड़की की संख्या बराबर, लड़की की संख्या बराबर, लड़की की संख्या कितना होगा? तो यहाँ पे देख रहे हैं टू एक्स बटे पाँच, तो लिखेंगे टू एक्स बटा पाँच। कहेंगे अरे एक्स तू हटो, इसके जगह पे एक्स के जगह पे छः सौ पचहत्तर को रखना है। अब पाँच से काटेंगे तो पाँच एका पाँच, पाँच तिया पंद्रह और पच पचे पच्चीस, एक सौ पैंतीस दूनी दो सौ सत्तर और दो सौ सत्तर जो है इस स्कूल में कोची है, लड़की है, है ना। तो आप इस प्रकार से इसको बना सकते हैं। ये सभी प्रोसेस जो है ये फर्स्ट क्वेश्चन का है। आप इसको दूसरा तरह से भी बना सकते हैं, जैसे वो दूसरा तरह कौन सा है उसको देखिए, और ये जो है पहले आप नोट कर लेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो नहीं, यहाँ पे मेथड जो है दो बताते हैं, मतलब दूसरा मेथड क्या है। साठ प्रतिशत का मतलब क्या होता है, तो साठ प्रतिशत का मतलब आप कहेंगे कि इसको साठ बटे सौ लिखेंगे और इसको काटेंगे तो हो जाएगा तीन बटा पाँच, तीन बटा कितना हो जाएगा पाँच। तो ये साठ प्रतिशत लड़का है, मतलब तीन बटा पाँच को चाहिए है लड़का है। तो लड़की कितना है, तो लड़की दिया निकालना अगर होगा लड़की। तो देखिए इसका मतलब होता है कि पाँच गो जो है टोटल स्टूडेंट है, जिसमें से तीन गो तीन गो क्या है, लड़का है। तो अगर कहेंगे लड़की कै गो है तो कि पाँच गो टोटल, तीन गो लड़का, तो दो गो लड़की हो जाएगा। नहीं तो याद रखेंगे कि प्रतिशत के रूप में सौ होता है, लेकिन अगर भिन्न के रूप में देखें तो एक होता है कोई भी चीज़। मतलब एक बराबर जो होता है सौ प्रतिशत होता है, सौ प्रतिशत के वैल्यू एक होता है, मतलब टोटल स्टूडेंट है सौ परसेंट। चाहे एक कह रहे हैं तो टोटल स्टूडेंट है, तो एक जब टोटल है तो बताओ ये इतना लड़का है, ये कुछ ही है लड़का, तो लड़की कितना होगा वन माइनस तीन बटा पाँच, तो पाँच का पाँच माइनस तीन बटा पाँच यानी दो बटा पाँच। दो बटा पाँच क्या है लड़की। अब प्रश्न में दिया हुआ है तीन बटा पाँच का वैल्यू कितना, तो यहाँ पे देखिए तो चार सौ पाँच, तो यहाँ पे लिखेंगे चार सौ पाँच, तो ये तीन से ही कट जाएगा, तीन का तीन और एक बचा तीन तिहाई नौ, एक तीन पचे पंद्रह, और एक बराबर कितना आ गया एक पाँच गुना एक सौ पैंतीस है ना। अब देखिए एक का वैल्यू इतना निकल गया निकल गया तो दो बटा पाँच का वैल्यू निकालना है, तो इसीलिए हम कहेंगे इसको चूकी में और इसीलिए इसीलिए दो बटा पाँच, तो दो बटा पाँच का वैल्यू निकालना होगा तो ये गुना हो जाएगा ये टोटल में पाँच गुना एक सौ पैंतीस, पाँच से पाँच कट गया एक सौ पैंतीस दूनी दो सौ सत्तर, और दो सौ सत्तर को क्या आ गया लड़की आ गया। तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं, इसके पहले वाला जो मेथड है वो ऐसे भी आप बना सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो दूसरा है ठीक वैसा ही है कि किसी स्कूल में डेढ़ सौ लड़कियां बोर्ड की परीक्षा में बैठती है, यदि उसमें से तीस प्रतिशत लड़कियां प्रथम श्रेणी में और पचास प्रतिशत लड़कियां द्वितीय श्रेणी में तथा शेष लड़कियां तृतीय श्रेणी में पास करती है, तो बताओ कितनी लड़कियां ने किस श्रेणी में पास किया। तो हम जान रहे हैं कि टोटल जो पास करने वाला होगा वह कुल मिलाकर सौ होगा। तब जी डेढ़ सौ टोटल लड़की है, जिसमें से तीस प्रतिशत क्या है लड़कियां फर्स्ट दम आई है, मतलब प्रथम श्रेणी में। तो हम आगे लिखेंगे कुल विद्यार्थी बराबर, कुल विद्यार्थी कै गो है ये जानना होगा, तो हम कह देंगे एक्स गो। कुल विद्यार्थी कै गो एक्स को, जिनमें से प्रथम श्रेणी में लड़की कै गो आया है, यानी कि फर्स्ट लड़की फर्स्ट लड़की मतलब प्रथम श्रेणी में कौन से कितना लड़की आया है, तो यहाँ पे हम कहेंगे एक्स का कितना तीस प्रतिशत ना, तो यहाँ पे लिखेंगे तीस प्रतिशत, और प्रतिशत का मतलब होता है नीचे में सौ, यानी थ्री एक्स बटा दस। सेकंड कितना आई है, तो लिखेंगे यहाँ पे सेकंड, सेकंड कितना लड़की आई है, तो हम कहेंगे पूरा टोटल एक्स का पचास प्रतिशत लड़कियां द्वितीय श्रेणी में मतलब सेकंड डिवीजन में पास की है, मतलब कितना पचास प्रतिशत मतलब पचास बटा सौ, पाँच दूनी दस, यानी एक्स बटा दो आ गया है ना। और कहता है शेष लड़कियां तृतीय श्रेणी में पास करती है, तो शेष लड़कियां मतलब थर्ड, थर्ड डिवीजन से पास करने वाला लड़की कै गो हो जाएगा, तो देखिए तो टोटल सौ प्रतिशत, तो तीस प्रतिशत इधर, अब पचास प्रतिशत ई वाला, तो पचास और तीस अस्सी प्रतिशत ना, तो सौ में से बचा कितना बीस प्रतिशत, मतलब ये कुल विद्यार्थी का, कुल विद्यार्थी का बीस प्रतिशत ऐसा लड़की है जो कौन डिवीजन से पास की है, थर्ड डिवीजन से। मतलब इसको हम काट के लिखेंगे कितना, बीस बटा बीस प्रतिशत मतलब बीस बटा सौ, काट देंगे तब बीस पच्चीस सौ हो जाएगा, मतलब एक्स बटा पाँच, एक्स बटा पाँच जो है थर्ड डिवीजन से पास की है। तब देखिए कहता है कि कुल जो है डेढ़ सौ लड़की परीक्षा दी थी, यानी कि प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से क्या कहेंगे, डेढ़ सौ जो है टोटल लड़की, मतलब ई वाला, ई वाला, ई वाला टोटल के जोड़ेंगे तो डेढ़ सौ होना चाहिए, मतलब थ्री एक्स बटा दस प्लस एक्स बटा two plus x by five बराबर कितना है, डेढ़ सौ है। आप देखिए तो दस दो पाँच के लघुत्तम लेंगे तो दस हो जाएगा, तो थ्री एक्स दो पचे दस तो पाँच में एक्स तो पाँच एक्स, पाँच दूनी दस तो टू एक्स में गुना करें में दो में एक्स से गुना करेंगे तो टू एक्स बराबर में कितना डेढ़ सौ है ना। अभी सबको जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ दो दस, यानी दस एक्स बराबर दस एक्स बटा दस बराबर डेढ़ सौ, तो दस से दस कट गया, यानी एक्स बराबर कितना आ गया डेढ़ सौ। एक्स बराबर डेढ़ सौ आ गया तो डेढ़ सौ कोची है, माने है एक्स कुल विद्यार्थी, मतलब कुल विद्यार्थी डेढ़ सौ, लेकिन कहता है कि बताओ कितनी लड़कियां ने किस श्रेणी में पास किया। अगर फर्स्ट डिवीजन में देखेंगे, फर्स्ट डिवीजन, फर्स्ट डिवीजन में पास लड़की, फर्स्ट डिवीजन में पास लड़की कितना होगा, तो देखिए तो फर्स्ट डिवीजन में पास लड़की थ्री एक्स बटा दस है, तो थ्री एक्स बटा दस, एक्स के जगह डेढ़ सौ लिखेंगे तो डेढ़ सौ के जगह एक्स के जगह डेढ़ सौ लिखेंगे तो जीरो से जीरो और पंद्रह तिया पैंतालीस, मतलब पैंतालीस को लड़की फर्स्ट डिवीजन। अब सेकंड डिवीजन की अगर बात करें कि सेकंड डिवीजन में जो है कितना लड़की पास हुई है है ना, सेकेंड डिवीज़न। तो यहाँ पे देखिए तो सेकेंड डिवीज़न में कितना है, तो एक्स बाई टू, तो एक्स बाई टू, तो एक्स के जगह हम कितना निकाले हैं, डेढ़ सौ, तो एक्स को हटाएंगे, इसके जगह डेढ़ सौ दे देंगे तो दो से कट जाएगा, यानी कि पचहत्तर गो लड़की। और थर्ड डिवीज़न कितना पास किया है, थर्ड डिवीज़न, तो थर्ड डिवीज़न से पास लड़की, पास लड़की, तो थर्ड डिवीज़न से पास कितना की है, एक्स बटे फाइव ना, तो यहाँ लिखेंगे एक्स बटा फाइव, लेकिन एक्स के जगह हटा के और लिखेंगे कितना, डेढ़ सौ, तो यहाँ पे डेढ़ सौ लिखेंगे। पाँच से काटेंगे तो आ गया तीस, और यही जो है तीनों का तीनों आंसर हो गया। मतलब फर्स्ट डिवीज़न में पास लड़की पैंतालीस गो, सेकेंड डिवीज़न में पचहत्तर गो और थर्ड डिवीज़न में तीस गो, है ना। तो इस प्रकार से जो है आप नोट कर सकते हैं। तो चलिए हम अगला जो है क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका तीसरा नंबर, देखिए कहता है किसी गांव में मर्दों की संख्या साठ प्रतिशत है और यदि उस गांव में औरतों की संख्या 440 हो तो उस गांव की जनसंख्या कै गो है, है ना। कहता है तीसरा नंबर क्वेश्चन कि बताओ मर्द जो है उसमें साठ प्रतिशत है, औरत की संख्या जो है 440 है, तो गांव का कुल जनसंख्या क्या है। तो हम मान लेंगे कि माना कि गांव की कुल जनसंख्या, माना कि कुल जनसंख्या, कुल जनसंख्या मान लेते हैं एक्स गो, तो एक्स गो कुल जनसंख्या है जिसमें मर्दों की संख्या कितना होगा, तो लिखेंगे मर्दों की संख्या बराबर साठ प्रतिशत ना, मतलब एक्स का साठ प्रतिशत, और साठ प्रतिशत का मतलब साठ बटा सौ, इसको काटेंगे तीन दूनी छः, पाँच दूनी दस, यानी थ्री एक्स बटे पाँच गो। ओके, अब कहता है औरतों की संख्या चार सौ चालीस हो, तो इस रूप में औरत की संख्या कितना है, तो आगे निकाल लेंगे। औरतों की संख्या, औरतों की संख्या बराबर, तो देखिए तो टोटल जनसंख्या एक्स गो, जिसमें मर्द जो है थ्री एक्स बटे पाँच गो, तो औरत कितना होगा, तो कहेंगे एक्स में से ई वाला को घटा दे, तो कितना हो जाएगा? Five x minus three x बटा में फाइव, यानी कि टू एक्स बटे फाइव इतना आ जाएगा। अब कहेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, अब प्रश्न से क्या भाई, तो यहाँ कहता है कि यदि औरतों की संख्या 440 है, यहाँ पर तो टू एक्स बटे पाँच वो है, लेकिन हुआ पर ही 440, तो लिखेंगे टू एक्स बटे पाँच बराबर चार सौ चालीस।
तब दो से इसको काट देंगे तो दो सौ बीस, तो एक्स बराबर पाँच भागा में है तो इधर आएगा गुना में, तो पाँच गुना दो सौ बीस बाई पाँच एक सौ दस और एगो जीरो है, मतलब ग्यारह सौ। यानी एक्स माने थे कुछ कुल जनसंख्या, अतः उस गांव की जनसंख्या लिखेंगे, अतः उस गांव की जनसंख्या बराबर गांव की जनसंख्या, गांव की जनसंख्या कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ हो जाएगा, ग्यारह सौ। यही क्या हो गया, इस प्रश्न का उत्तर हो गया। ठीक है, चलिए तो इसको जो है आप नोट कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप इसको जो है दूसरा विधि से भी बना सकते हैं, जैसे कि फर्स्ट बार जो है बताएं वो तरीका से भी आप बना सकते हैं इसको। अगला देखिए, कहता है कि तुम्हारे स्कूल में आज साढ़े बारह प्रतिशत छात्राएं अनुपस्थित है। यदि स्कूल में कुल 880 छात्राएं माने गर्ल्स हो तो उपस्थित छात्राओं की संख्या बताएं। मतलब कै गो जो है प्रेजेंट छात्रा है, मतलब गर्ल्स है। तो देखिए तो यहाँ पे यदि स्कूल में कुल 880 छात्र जो है क्या है <coughs> टोटल जो है गर्ल्स है, जिसमें से अनुपस्थित लड़की कितना है साढ़े बारह प्रतिशत। तो हम मान लेंगे कि माना कि इसमें जो है कुल छात्रा की संख्या एक्स है, जिसमें साढ़े बारह परसेंट निकालेंगे उतना अनुपस्थित, और एक्स में से जो घटा देंगे अनुपस्थित वाला तो उपस्थित निकल जाएगा, और उपस्थित जब निकल जाएगा तो फिर उसके बाद जो है हम आसानी से छात्रा की संख्या निकाल सकते हैं। जैसे ऐसे देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कहता है तुम्हारे स्कूल में आज साढ़े बारह परसेंट छात्राएं अनुपस्थित है। यदि स्कूल में कुल छात्राएं हो माने कुल 880 छात्राएं हो तो उपस्थित छात्राओं की संख्या बताएं। तो आगे निकालेंगे कुल छात्रा, कुल छात्राएं कितना है 880, 880, जिसमें से अनुपस्थित कितना है, अनुपस्थित, अनुपस्थित छात्राएं, तो अनुपस्थित छात्राएं यदि देखें तो साढ़े बारह परसेंट है, मतलब 880 का साढ़े बारह परसेंट कितना होता है, तो बारह दूनी चौबीस एक पच्चीस बटा दो प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे में सौ दे देंगे, पच्चीस चौका सौ। अब इसको काटेंगे चार दूनी आठ और आठ से कट जाएगा एक सौ दस मरतबे, मतलब एक सौ दस गो अनुपस्थित छात्रा है। तो कहता है कि बताओ उपस्थित छात्राओं की संख्या बताओ, यानी लिखेंगे उपस्थित छात्राओं की संख्या, उपस्थित छात्राओं की संख्या था टोटल 880 गो है ना, जिसमें से 110 गो नहीं आया है पढ़ने, तो बताओ घटा देंगे तो वो निकल जाएगा उपस्थित, आठ में से गया सात, सात, सात सौ सत्तर छात्राएँ, छात्राएँ क्या है, यह उपस्थित है। तो इसको आप इस तरह से बना सकते हैं। तो ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है आप वैसा ही है, आप बना सकते हैं। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन कहता है कि 2 अक्टूबर पर खादी के सभी वस्त्रों पर 25% की छूट दी गई। यदि इस छूट में 4500 के वस्त्र किसी केंद्र से बिके हो तो इसकी खादी के, इन खादी के वस्त्रों का असली मूल्य क्या है। देखिए 2 अक्टूबर तक गांधी जी के जयंती है और वो जो है क्या करते थे, स्वदेशी कपड़ा बनाते थे, खादी कपड़ा। तो उस कपड़ा पे सभी प्रकार के कप वस्त्रों पे 25% की छूट दी जाती है, मतलब 25% छोड़ देवल जा रहा है उसको। यदि छूट में 4500 के वस्त्र किसी केंद्र से बिके हो, माने कोई दुकान से जो है 4500 रुपया के कपड़ा बिका हो, तो बताओ उसका असली मूल्य क्या होगा। तो आगे हम निकालेंगे कि असली मूल्य, असली मूल्य, तो असली मूल्य कैसे निकालेंगे। 4500 रुपया को बेचारा खरीदा है, है ना, लेकिन 25% छूट मिल गया तो उसको माइनस कर देंगे। तो माइनस कितना करेंगे, 4500 रुपया का 25%, अब 25% मतलब 25 बटा सौ, अब 25 चौका सौ और चार से इसको हम काटेंगे यदि तो चार का चार, चार का चार, चार दुनिया आठ, चार पचे बीस, ग्यारह सौ पच्चीस आ गया। अब ये 4500 में से 1125 को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 10 में से 5 या 5, और ये बच गया कितना, ये 9 बच गया, तो 9 में से 2 गया 7, और ये बच गया 4, तो 4 में से 1 गया 3, और ये बचा 3, 3 में से 1 गया 2, यानी 2375। मतलब उसका असली मूल्य कितना निकल गया, 2375 रुपया। इसको जो है इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो ऐसे जो है आप इस सभी प्रश्नों को बना सकते हैं। ये सातवां नंबर भी क्वेश्चन कहता है कि इतना गेहूं चूहा खा गया, तो बचे हुए गेहूं का जो वजन है इतना क्विंटल है, तो गोदाम में कितना गेहूं था। तो मान लेंगे गोदाम में एक्स गेहूं था, एक्स का ही मान निकालना है, ठीक है। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं इसको। तो इसको आप खुद से बनाएंगे। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे नौवां नंबर क्वेश्चन कहता है किसी विद्यालय में पिछले साल 400 बच्चे थे और इस वर्ष से उस स्कूल में 440 बच्चे हो गए। देखिए कोई विद्यालय में अगर पिछलका साल जो है 400 बच्चा था, लेकिन इस बार जो है 440 बच्चे हो गए। बताओ बच्चों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो गई। तो आगे निकालेंगे कितना वृद्धि हो गया, ठीक है। तो निकालेंगे कि बच्चा की वृद्धि, बच्चे की संख्या की वृद्धि, संख्या में वृद्धि, बच्चे की संख्या में वृद्धि कितना का हुआ? तो देखिए तो 400 था 440 हो गया। तो आप कहेंगे कि 440 में से 400 घटा दीजिए, मतलब 40 बच्चे की वृद्धि हुआ है। लेकिन पूछता है कितना प्रतिशत की वृद्धि हुआ है, तो यहाँ लिखेंगे प्रतिशत वृद्धि, प्रतिशत वृद्धि। और प्रतिशत वृद्धि निकालना है तो देखिए यहाँ 40 वृद्धि हुआ है, कितना से 40 वृद्धि हुआ है, तो 400 से। तो इसके लिए एक फार्मूला भी याद रख सकते हैं ऐसा कि वृद्धि याद रखेंगे कि वृद्धि बटा मूल्य, मूल्य संख्या और गुना में 100, ऐसा जब करेंगे तो वृद्धि प्रतिशत निकल जाएगा। तब बताओ भाई वृद्धि कितना का हुआ है, 40 का, और गुना में 100 करेंगे और फिर मूल संख्या माने कितना से बढ़ा है, तो 400 से 440 हो गया है ना, तो 400 को नीचे लिखेंगे और इसको डबल जीरो से डबल जीरो काट दिए, चार दहा चालीस, यानी कि कितना आ गया 10, इसमें प्रतिशत का चिन्ह लगा देंगे, आंसर हो जाएगा। आप इसको ये फार्मूला से बना सकते हैं। अगर जो है सोच रहे हैं आप लोग कि फार्मूला से ना बनाएं तो इसको आप ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए यहाँ वृद्धि हुआ कितना, 40 की वृद्धि हुआ, यानी 40 की वृद्धि हुआ कितना से, 400 में 40 की वृद्धि हो गया। तो अगर 100 में जितना भी वृद्धि हो, होगा वही प्रतिशत निकलेगा। तो हम लिखेंगे 400 में, 400 में 40 की वृद्धि होता है, 40 की वृद्धि होता है, वृद्धि होता है। तो हम प्रतिशत जब हम निकालते हैं तो 100 में निकालते हैं, ठीक है, कि 100 में कितना वृद्धि हो रहा है वही प्रतिशत कहलाता है। तब बताओ एक में कितना की वृद्धि होगा, तो आप कहेंगे चालीस बटा चार सौ की वृद्धि हो जाएगा, 400 की वृद्धि हो जाएगा, है ना, वृद्धि हो जाएगा। अब हम कहें कि बताओ जी 100 में कितना की वृद्धि होगा, तो कहेंगे इसीलिए 100 में चालीस, चालीस बटा चार सौ गुना में 100 की वृद्धि होगा, और 100 में वृद्धि होगा तो वही उसी को बोला जाता है प्रतिशत वृद्धि, है ना, हो जाएगा। तो देखिए इसको जब काटेंगे जीरो से जीरो कट गया, चार दहाइयों चालीस, यानी कि दस आ गया। अतः लिखेंगे प्रतिशत वृद्धि बराबर, प्रतिशत वृद्धि बराबर कितना बढ़ गया, दस, और ये दस के साथ ही प्रतिशत का चिन्ह लगा देंगे, यह क्या हो जाएगा, प्रतिशत वृद्धि हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो बाकी क्वेश्चन ये सब जो है उसी प्रकार से है, तो इसको आप खुद से बनाएंगे, है ना। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट।
और ये बारह नंबर और तेरह नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। कहता है कि जयदीप ने 1200 अंकों की परीक्षा में सात सौ पचास अंक प्राप्त किए तथा शंभू ने 1000 अंकों की परीक्षा में 500, यहाँ पे 500 है, 500 अंक प्राप्त किए। बताओ किसे जो है अधिक अंक प्राप्त मिले, किसे जो है अधिक अधिक प्रतिशत अंक मिले। देखिए 1200 के टोटल परीक्षा था जिसमें से 750 अंक प्राप्त किए कौन, जयदीप। लेकिन शंभू कितना प्राप्त किया, 1000 प्राप्त किया। 1000 अंकों में 500 अंक प्राप्त किया। तो आगे निकालते हैं जयदीप का प्रतिशत। जयदीप, तो जयदीप का प्रतिशत निकालना है तो देखिए आप ऐसे निकालेंगे कि कितना अंक प्राप्त किया तो ऊपर, और कितना में से तो 1200 अंक में से तो 1200 नीचे, और गुना में 100 कर देंगे प्रतिशत निकालना है तो, क्योंकि 100 पर जो है बार बार परसेंटेज निकालते हैं। तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, इससे काट देंगे तीन से तीन चौक चार तिया बारह और पच्चीस तिया पचहत्तर, है ना। फिर तो ये लगता है कि नहीं कटेगा, चार से भाग दे देंगे अब, चाहे दो से काट दीजिए, दो दूनी चार और एक सौ पच्चीस दूनी अढ़ाई सौ, और दो से भाग देंगे तो आ जाएगा कितना, बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत। मतलब जयदीप का प्रतिशत कितना है, बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत। लेकिन यदि हम निकालना चाहें शंभू का प्रतिशत तो लिखेंगे शंभू का प्रतिशत, शंभू का प्रतिशत बराबर, तो शंभू का प्रतिशत कैसे निकालेंगे जी, तो देखिए तो एक हज़ार अंक में से पाँच सौ अंक प्राप्त किया तो पाँच सौ ऊपर और एक हज़ार नीचे, और गुना हंड्रेड कर देंगे तो डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, एगो जीरो से एक जीरो कट गया, तो आ गया कितना, पचास, मतलब पचास प्रतिशत। तो कहता है बताओ किसे अधिक अंक मिले, कि, किसे जो है अधिक प्रतिशत अंक मिले, तो केकरा ज़्यादा मिला, जयदीप के बासठ है, बासठ दशमलव पाँच, लेकिन शंभू के पचासे है, तो लिखेंगे अतः जयदीप, जयदीप का प्रतिशत अंक, अंक अधिक मिला, अधिक मिला, और यही क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ठीक उसी प्रकार से तेरह नंबर भी क्वेश्चन है। ठीक है, तो आप इसको खुद से बनाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीस मिनट हो गया। चलिए अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे चौदह नंबर कहता है कि सौरभ है प्रति माह तीस रुपया की टॉफी खाता है, यदि टॉफी के मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो उसे अपनी आवश्यकता में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी, है ना। देखिए यहाँ पे कहता है कि सौरभ है हर एक महीना में तीस रुपया की टॉफी खाता है। यदि टॉफी के मूल्य में दस प्रतिशत की वृद्धि हो जाता है, मतलब जैसे जो है इधर देखिए जो सौरभ है, सौरभ है, शुरू बार में टॉफी का मूल्य कितना था, यानी कि टॉफी का मूल्य, तो टॉफी का मूल्य देखें तो यहाँ पे तीस रुपया था, तीस रुपया, लेकिन इसमें दस प्रतिशत बढ़ गया, तो लिखेंगे कि टॉफी के मूल्य में वृद्धि, टॉफी के मूल्य में वृद्धि, वृद्धि कितना का हुआ, दस प्रतिशत के वृद्धि हुआ है, मतलब तीस रुपया तो ही रहबे करेगा, प्लस में तीस का दस प्रतिशत आउ बढ़ गया तो आओ जोड़ देंगे, तो तीस प्लस तीस का मतलब गुना दस प्रतिशत मतलब दस बटा सौ, इसको जीरो से जीरो काट देंगे, ये जीरो से ये जीरो काट दिए, मतलब तीन आउ बढ़ गया, मतलब तैंतीस रुपया हो गया, है ना। तो कहता है तो उसे अपनी आवश्यकता में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी, मतलब देखिए यहाँ पे देख रहे हैं कि तीन की वृद्धि हुआ है, है ना, तो तीन की वृद्धि हुआ है और इस प्रकार से तैंतीस हो गया है, तो उसमें कमी करने के लिए कह रहा है कि कितना कमी करना होगा, कि मतलब कमी रुपया को उसको खाना होगा टॉफी, कि उतना ही पैसा में वो खा ले, है ना, मतलब पैसा को बढ़ाना घटाना नहीं है, तीस रुपया रखना है, लेकिन बढ़ भी गया तीन रुपया ज़्यादा तो तीस रुपया के टॉफी खाएगा, तो कितना जो है उसको अपने आवश्यकता में कमी करना होगा। तो इसीलिए कमी प्रतिशत यदि निकालना होगा, कमी प्रतिशत, तो देखिए इस प्रकार से जब क्वेश्चन रहे तो आगे देखेंगे वृद्धि कितना का हुआ, तो लिखेंगे वृद्धि, वृद्धि और गुना सौ बटा में ये जो लास्ट वाला रहेगा ओकरा से निकालेंगे, और लास्ट वाला के कुछ कहेंगे, कहेंगे नया मूल्य, नया मूल्य, ठीक है। तो देखिए वृद्धि कितना का हुआ है, तीन की वृद्धि हुआ है, गुना में सौ, और नया मूल्य कितना है, तो नया मूल्य हो गया तैंतीस रुपया, तो तीन से काटेंगे तो ग्यारह, तो ग्यारह नवा निन्यानवे एक बटा नौ, यानी कि इतना प्रतिशत की क्या करना होगा, उसको कमी करना होगा, सॉरी यहाँ पे ग्यारह होगा, नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह प्रतिशत। फिर से एक बार ध्यान दीजिए, कहता है कि टॉफी का मूल्य शुरू बार में तीस रुपया था, लेकिन टॉफी के मूल्य में वृद्धि हो गया, अब वृद्धि कितना हुआ है दस प्रतिशत, मतलब तीस के दस प्रतिशत वृद्धि हो गया, मतलब तीन रुपया की वृद्धि हो गया, तो कितना हो जाएगा नया मूल्य, यानी कि नया मूल्य देखेंगे, नया मूल्य, ये नया मूल्य तैंतीस रुपया हो गया है ना, तो नया मूल्य तैंतीस रुपया हो गया, तो कहता है वो अपना आवश्यकता कितना कम कर देगा कि वो तीस रुपया में जो है वो उतना टॉफी को खा लेगा, ठीक है। तो देखिए आवश्यकता को अगर कमी निकालना है यानी कमी परसेंट, तो लिखेंगे कि वृद्धि, ध्यान दीजिएगा, वृद्धि गुना सौ बटा नया का मूल्य, नया मूल्य ये वाला। तब वृद्धि हुआ है तीन रुपया के और गुना सौ, नया मूल्य कितना है तैतीस, और इस प्रकार से करेंगे नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह प्रतिशत की उसको क्या करना होगा, अपने आवश्यकता में कमी करना होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको हम लोग बनाएंगे। अब आगे देखिए, अगला क्वेश्चन बनाते हैं। अगला देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सोलह। अब सोलह नहीं है, इसी के साथ जो है पूरा समाप्त हो गया क्वेश्चन। और अब हम लोग जो है मिलेंगे नेक्स्ट अभ्यास में, और आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।